Hello my dear students, इस वीडियो में क्लास 10th की एक सुंदर poem the trees, इसके लास्ट पार्ट को पढ़ने जा रहे हैं। अगर इसके पहले के तीन पार्ट्स नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ी है, जाकर देख लीजिएगा। इसकी सेंट्रल आइडिया की लिंक भी पड़ी है, देख लीजिएगा। My head is full of whispers, whispers means फुसफुसाहट। तो कवित्री कहती है मेरा सिर फुसफुसाहटों से भरा है। Which tomorrow will be silent, जो कल शांत हो जाएगी। ये जो फुसफुसाहट है ये कल शांत हो जाएगी। लिसन, सुनो। The glass is breaking, शीशा टूट रहा है। सुनो, शीशा टूट रहा है। The trees are stumbling forward into the night, into the night रात में, रात में पेड़ स्टम्बलिंग मीन्स लड़खड़ाते हुए, फॉरवर्ड आगे जा रहे हैं। तो रात में पेड़ लड़खड़ाते हुए आगे जा रहे हैं। विंड्स हवाएं, रश, रश मीन्स भागना, रश रन भागना। Winds rush to meet them, हवाएं तेजी से बढ़, आगे बढ़कर उनसे मिलने जा रही हैं, मीट मिलने जा रही हैं। हवाएं किनसे मिलने जा रही हैं? पेड़ों से मिलने जा रही हैं। The moon is broken like a mirror, चांद शीशे की तरह टूटता हुआ प्रतीत हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि चांद शीशे की तरह टूट रहा है। It's pieces, इसके टुकड़े, चांद के टुकड़े जो टूट रहे हैं, फ्लैश चमकते हैं। Now in the crown, अब क्राउन में, ताज में चमक रहे हैं। इसके टूटे टुकड़े अब ताज में, क्राउन में, मुकुट में चमकते हैं। Of the tallest oak, tall taller tallest, tallest सबसे लंबे, ऑक बलूत का पेड़, सबसे लंबे बलूत के पेड़ के ताज में चमक रहे हैं। इसके टुकड़े अब सबसे लंबे बलूत के पेड़ के ताज में चमक रहे हैं। एड्रियन रिच की ये सुंदर poem आपने पढ़ा। इस पर बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन फर्स्ट है, what is her head full of, उनका सिर किससे भरा है? Answer, her head is full of whispers, उनका सिर फुसफुसाहटों से भरा है।
Second question, what will be silent tomorrow? कल क्या शांत हो जाएगा? Answer, tomorrow the whispers will be silent. कल फुसफुसाहट की जो आवाज़ आ रही है ये शांत हो जाएगी। Next question, what does the poet say about the trees? तो कवित्री पेड़ों के बारे में क्या कहती हैं? Answer, she says that the trees are stumbling forward into the night. वे कहती हैं कि रात में पेड़ लड़खड़ाते हुए आगे जा रहे हैं, स्टम्बलिंग लड़खड़ाते हुए। Next, what rushes out to meet the trees? तो पेड़ों से मिलने के लिए क्या दौड़ते हैं? Answer, the wind rushes out to meet the trees. तो हवाएं पेड़ों से मिलने के लिए भागती हैं। Next, how does the poetess describe the moon? तो कवित्री चांद का वर्णन कैसे करती हैं? Answer, the poet says that the moon is like a broken mirror. तो कवित्री कहती हैं कि चांद एक टूटे हुए मिरर शीशे की तरह है। आज के सेशन का last question, why does the wind rush? तो हवाएं क्यों दौड़ती हैं, क्यों भागती हैं? आंसर, द विंड रशेस, हवा दौड़ती है टू मीट the trees, पेड़ों से मिलने के लिए। इन प्रश्नों को अपने नोटबुक में नोट कर लें। Thanks for watching me.